नमस्कार विद्यार्थियों, कुछ विद्यार्थियों को recoupment of short working में प्रॉब्लम है, तो उन बच्चों के लिए यह वीडियो है जो ये समझना चाहते हैं कि किस प्रकार से शॉर्ट वर्किंग का recoupment किया जाता है। तो बच्चों, इसे हम एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं। उदाहरण इस प्रकार से है कि एक कोल कंपनी ने एक खान को पट्टे पर लिया। अधिकार शुल्क की दर निकाले हुए कोयले के प्रति एक टन पर साढ़े सैंतीस पैसे है। तीस हजार रुपये प्रति वर्ष स्थिर किराया है, अर्थात न्यूनतम किराया है। लघु कार्य की राशि को पट्टे के प्रथम पाँच वर्षों में अपलेखित किया जा सकता है। तो जो recoupment की व्यवस्था है वो पहले पाँच वर्षों में है, ठीक है। मतलब जितना भी शॉर्ट वर्किंग होगा, जब जिस वर्ष अधिक होगा उस वर्ष उस लघु कार्य की राशि को, शॉर्ट वर्किंग की राशि को रिकूप किया जा सकता है। कितने वर्षों तक? प्रथम पाँच वर्षों तक। तो प्रथम पाँच वर्षों की निकासी निम्न प्रकार से है, ठीक है। दस हजार टन प्रथम वर्ष में है, दूसरे वर्ष में है अड़तालीस हजार टन, तीसरे वर्ष में है अस्सी हजार टन, ठीक है। कॉमा ये लिख गया है, ठीक है, कॉमा था वहाँ पर एक्चुअली। फिर है एक लाख बीस हजार टन चौथे वर्ष में और पांचवें वर्ष भी एक लाख बीस हजार टन का कोयला निकाला गया है। एक कोल कंपनी की खाता बही में, मतलब इस कोल कंपनी की खाता बही में आपको अधिकार शुल्क खाता, लघु कार्य खाता और भूस्वामी का खाता, ठीक है, अर्थात जो पट्टादाता है उसका खाता आपको बनाना है, ठीक है। तो बना लेते हैं। सबसे पहले हम विश्लेषण सारणी बनाते हैं। आपको पता है विश्लेषण सारणी में नौ कॉलम होते हैं, ठीक है। तो नौ कॉलम हम बना लेते हैं पहले, ठीक है। ये हो जाते हैं आपके नौ कॉलम। पहला कॉलम होता है वर्ष का, ठीक है। इसमें वर्ष की जगह हम संख्या लिखते जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। फिर आउटपुट होता है, आउटपुट दिया गया है आपको दस हज़ार टन, अड़तालीस हज़ार टन, इनको लिख लिया जाएगा। फिर लिखी जाती है एक्चुअल रॉयल्टी, जो उत्पादन हुआ है उसमें जो प्रति टन कोयले का उत्पादन होगा उसका जो दर दिया गया है साढ़े सैंतीस का, तो उसका हम गुणा करते जाएंगे तो एक्चुअल रॉयल्टी निकल आएगी, ठीक है। फिर है न्यूनतम किराया, मिनिमम रेंट, जो कि है तीस हज़ार रुपये, ठीक है। फिर है शॉर्ट वर्किंग लघुकार, अर्थात यदि एक्चुअल रॉयल्टी जो है मिनिमम रेंट से कम होगी तो शॉर्ट वर्किंग होगी, ठीक है। और यदि मिनिमम रेंट से एक्चुअल रॉयल्टी अधिक होगी तो सरप्लस होगा, ठीक है। और जो शॉर्ट वर्किंग है उसे प्रथम पाँच वर्षों में अपलेखित किया जा सकता है, ठीक है, किससे? सरप्लस से, तो जिसे हम कहते हैं recoupment. तो हमने लिख लिया सातवां कॉलम recoupment का, ठीक है। और यदि पाँच वर्षों में recoupment नहीं हो पाती है तो उस अंतर की राशि को लाभ हानि खाते में हस्तांतरित कर दिया जाता है। और अंतिम कॉलम हम बना लेते हैं जो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वह है कि हम कितना रेंट पेड करेंगे प्रथम वर्ष में और द्वितीय वर्ष में और आगे आने वाले वर्षों में।
तो पेमेंट का कॉलम। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं प्रथम वर्ष। प्रथम वर्ष में उत्पादन हुआ है, आउटपुट हुआ है दस हज़ार टन, तो साढ़े सैंतीस का गुणा कर दिया तो आ गया तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये की एक्चुअल रॉयल्टी बनी है, जबकि मिनिमम रेंट तीस हज़ार रुपये है। अब देखिएगा यहाँ स्पष्ट तौर पर दिख रहा है आपको कि प्रश्न में क्या हो रही है, शॉर्ट वर्किंग हो रही है, क्योंकि एक्चुअल रॉयल्टी यहाँ पर कम है। तो बच्चों शॉर्ट वर्किंग निकल के आ जाती है छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। ये जो शॉर्ट वर्किंग है, ठीक है, इसको recoupment की व्यवस्था होगी जब सरप्लस होगा। तो अभी तो सरप्लस है नहीं, प्रथम वर्ष है तो सरप्लस भी नहीं है, कोई recoupment भी नहीं होगा। चूंकि प्रथम पाँच वर्षों तक recoupment की व्यवस्था है तो कोई राशि लैप्स भी नहीं होगी। और पेमेंट कितने का करेंगे ये ध्यान रखिएगा कि एक्चुअल रॉयल्टी तो बनी है तीन हज़ार सात सौ पचास, लेकिन शॉर्ट वर्किंग हुआ है छब्बीस हज़ार दो सौ पचास, ठीक है। तो हम मिनिमम रेंट का पेमेंट करेंगे क्योंकि यहाँ पर एक्चुअल रॉयल्टी कम है, तो हमने तीस हज़ार का पेमेंट कर दिया। अब आगे बच्चों दूसरे वर्ष की बात करते हैं। दूसरे वर्ष उत्पादन कितने का हुआ है, अड़तालीस हज़ार टन का, ठीक है। तो सैंतीस ही एक बटा दो के हिसाब से आपकी रॉयल्टी बन जाती है अठारह हज़ार रुपये, ठीक है। तो अठारह हज़ार जो आपकी रॉयल्टी बनी है ये तो एक्चुअल रॉयल्टी है, लेकिन आपका मिनिमम रेंट तो तीस हज़ार निर्धारित है पहले से, ठीक है। तो यहाँ पर भी आप समझ पा रहे हैं सीधा सीधा है कि एक्चुअल रॉयल्टी कम है तो शॉर्ट वर्किंग है बारह हज़ार की, ठीक है। कोई सरप्लस नहीं है, अभी कोई recoupment नहीं हो पाएगा, कोई राशि लैप्स नहीं हो रही है, तो यहाँ पर मिनिमम रेंट का पेमेंट कर दिया जाएगा। अब बच्चों तीसरे वर्ष की बात करते हैं। तो चौथे वर्ष में उत्पादन हुआ है एक लाख बीस हजार टन का, ठीक है। चौथे वर्ष में एक लाख बीस हजार टन। देखिए यहाँ लिखा था कि प्रथम पांच वर्षों में जो है लघु कार्य की राशि को अपलेखित किया जा सकता है। तो अभी तक यह देखिएगा आप, ये।
अड़तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। अब सरप्लस कितने का हमारे पास? पंद्रह हज़ार का। तो हम पंद्रह हज़ार की राशि को क्या करेंगे? रिकूप कर लेंगे। किससे? सरप्लस से। ठीक है, हमको चाहिए कितने हैं? अड़तीस हज़ार दो सौ पचास, लेकिन हमारे पास हमारे पास पैसे एक्स्ट्रा जो आए हैं सरप्लस के रूप में, वह आए हैं पंद्रह हज़ार रुपये। तो पंद्रह हज़ार का recoupment हो गया। ठीक है, अभी कोई राशि लैप्स नहीं हो रही है क्योंकि पाँच वर्ष पूरे नहीं हुए हैं। तो देखिएगा यहाँ पर हमारा एक्चुअल रॉयल्टी तीस हज़ार बना था, ठीक है, लेकिन इस तीस हज़ार में से हमने पंद्रह हज़ार का recoupment कर लिया है। ठीक है, तो इस जो एक्चुअल रिकूप कर दी जाती है तो कितने का पेमेंट किया जाएगा? इस पंद्रह हज़ार का पेमेंट नहीं होगा, तो कितने का पेमेंट होगा? पैंतालीस हज़ार माइनस पंद्रह हज़ार बराबर तीस हज़ार का पेमेंट कर दिया जाएगा। अब बच्चों हम चलते हैं पांचवें वर्ष। पांचवें वर्ष में भी एक लाख बीस हज़ार टन का उत्पादन हुआ है, तो एक्चुअल रॉयल्टी पैंतालीस हज़ार बनेगी, मिनिमम रेंट तीस हज़ार का है, कोई शॉर्ट वर्किंग नहीं है और सरप्लस भी पंद्रह हज़ार आएगा। अब देखिएगा यहाँ पर ये थे टोटल अड़तीस हज़ार दो सौ पचास, इसमें से हम recoupment कर चुके, तो यहाँ कितने बचे हैं? तेईस हज़ार दो सौ पचास में से ये पंद्रह हज़ार घटा लिए तो कितने बचे? तेईस हज़ार दो सौ पचास। और हमारे पास अभी सरप्लस है कितने का? मात्र पंद्रह हज़ार का। तो हम recoupment भी पंद्रह हज़ार का कर पाएंगे। जरूरत तो हमको तेईस हज़ार की है, तेईस हज़ार दो सौ पचास की है, लेकिन हमारे पास सरप्लस में सिर्फ अभी जो अमाउंट है वह कितनी है? पंद्रह हज़ार की है। तो पंद्रह हज़ार का हमने recoupment कर दिया। ठीक है, अब देखिएगा हमको जरूरत कितने की थी? तेईस हज़ार की, तेईस हज़ार दो सौ पचास की, पंद्रह हज़ार का recoupment कर दिया, अभी भी आठ हज़ार दो सौ पचास शेष बच गए हैं, जो आगे आने वाले वर्षों में, चूंकि ये पांचवा वर्ष है तो आगे आने वाले वर्षों में इसका recoupment नहीं हो पाएगा, तो ये राशि लैप्स हो जाएगी और लाभ हानि खाते में हस्तांतरित हो जाएगी। कितने? आठ हजार दो सौ पचास रुपए। ठीक है बच्चों, तो अब देखिए एक्चुअल रॉयल्टी जो थी पैंतालीस हजार, उसमें से पंद्रह हजार हमने recoupment में डाल दिए, तो कितने का पेमेंट कर देंगे हम? तीस हजार का। तो इस प्रकार से हमारी जो एनालिटिकल टेबल है वो बनकर तैयार हो जाती है। तो बच्चों मुझे आशा है कि अब आपको ये recoupment थोड़ा सा समझ में आया होगा, थोड़ा क्या आपको पूरा समझ में आना चाहिए। ठीक है, तो अब इसे हम खातों में लिखना सीख लेते हैं कि खाते कैसे बनाए जाते हैं। ठीक है, तो चलते हैं हम आगे। अब पहले हम बनाते हैं royalty account. तो जितनी रॉयल्टी एक्चुअल रॉयल्टी है उसको लिखते जाएंगे। ठीक है, रॉयल्टी एक प्रकार का व्यय होता है तो इसको हम डेबिट में लिख देंगे। पहले वर्ष में है टू लेसर अकाउंट। ठीक है, कितना लिख देंगे, जितना भी एक्चुअल रॉयल्टी बनी है, तो एक्चुअल रॉयल्टी बनी थी हमारी तीन हजार सात सौ पचास रुपये, ये हमने लिख दी बच्चों। इसके बाद इसको लाभ हानि खाते में हस्तांतरित कर दिया जाएगा by manufacturing account loss account, ठीक है। तो कुछ जो बड़ी कंपनियां होती हैं, चूंकि ये उत्पादन संबंधी कार्य है तो बाय मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में ट्रांसफर कर देते हैं, ठीक है। तीन हजार सात सौ पचास रुपये दोनों पक्षों का योग कर देंगे और योग बराबर हो जाता है। अगले वर्ष में यही लिख देंगे टू लेसर, कितना बना था आपका एक्चुअल रॉयल्टी अठारह हजार, इसको भी बंद कर देंगे बाय मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट के नाम से अठारह हजार, दोनों पक्षों का योग बराबर हो जाता है, ठीक है। अब इसके बाद अगले वर्ष में भी ये लिखेंगे टू लेसर अकाउंट, जितना भी एक्चुअल रॉयल्टी बना है उसको लिख देंगे और ट्रांसफर कर देंगे बाय मैन्युफैक्चरिंग अकाउंट में, ठीक है। आगे ऐसे ही बढ़ते जाएंगे। चौथे वर्ष में भी हम जितनी भी एक्चुअल रॉयल्टी बनी है उसको मैन्युफैक्चर अकाउंट में ट्रांसफर कर देंगे और खाते को बंद कर देंगे। पांचवें वर्ष में भी यही एंट्री हो जाएगी। इस प्रकार से हमारा जो royalty account है वो आसानी से बन जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अब महत्वपूर्ण खाता है जो है लेसर्स अकाउंट, ठीक है, लेसर्स का खाता। तो देखिएगा जो भूस्वामी का खाता है वो कैसे बनाया जाता है, यह एक व्यक्तिगत खाता है, ठीक है। और चूंकि इसके प्रति हमारा दायित्व बनता है कि हमको रॉयल्टी चुकानी है, तो जितनी रॉयल्टी है उसको हम क्रेडिट पक्ष में लिख देंगे बाय Royalties अकाउंट। तो प्रथम वर्ष में रॉयल्टी बनी थी हमारी तीन हजार सात सौ पचास रुपये, ठीक है। और एनालिटिकल टेबल में क्या आई थी, शॉर्ट वर्किंग आई थी। कितने की आई थी आपकी शॉर्ट वर्किंग, छब्बीस हजार दो सौ पचास रुपये की। तो लिख देंगे बाय short working account छब्बीस हजार दो सौ पचास रुपये, ठीक है बच्चों। इसके बाद जो है इस खाते को बंद करेंगे तो बंद कर देंगे, योग लगा देंगे और शेष निकाल देंगे, ठीक है। और जो शेष है उसका क्या कर दिया गया है, पेमेंट कर दिया गया है, ठीक है। कितने का पेमेंट किया गया है, तीस हजार का पेमेंट कर दिया गया है। तो लिख देते हैं यहाँ पर टू बैंक अकाउंट तीस हजार का, और योग अब हो जाता है बराबर, ठीक है। इसके बाद दूसरे वर्ष की बात करते हैं, तो इसमें भी हम क्या करेंगे, बाय Royalties अकाउंट, कितनी रॉयल्टी बनी थी, अठारह हजार की लिख दी हमने। अब इसमें भी बारह हजार का शॉर्ट वर्किंग हुआ था तो लिख देंगे बाय short working account बारह हजार, और इन दोनों की राशि को मिला के तीस हजार का कर दिया था, पेमेंट कर दिया था, पेमेंट का लेखा डेबिट पक्ष में कर दिया जाएगा टू बैंक अकाउंट तीस हजार, और इस प्रकार से दोनों पक्षों का योग लगा दिया जाएगा, ठीक है, कोई शेष नहीं निकलता है। आगे बढ़ते हैं हम 2020 अर्थात तीसरे वर्ष पहुँचते हैं, बाय रॉयल्टीज अकाउंट। कितना ये रॉयल्टी बनी थी? तीस हज़ार। कोई शॉर्ट वर्किंग नहीं था तो नहीं लिखेंगे, सीधा तीस हज़ार का पेमेंट कर देंगे टू बैंक अकाउंट तीस हज़ार रुपये। ठीक है, दोनों पक्षों का योग बराबर आ जाता है। अब आते हैं चौथे वर्ष में 2021 में बाय रॉयल्टीज अकाउंट। ठीक है, कितनी रॉयल्टी बनी थी? पैंतालीस हज़ार की। ये देखिए पैंतालीस हज़ार की रॉयल्टी बनी है। अब आपको करना क्या है कि देखिए इस वर्ष में जो रॉयल्टी बनी है पैंतालीस हज़ार है तो सरप्लस हुआ है, तो सरप्लस को क्या कर दिया गया है? रिकूप कर दिया गया है पंद्रह हज़ार का। तो recoupment की एंट्री कहाँ करेंगे हम? डेबिट में करेंगे, क्योंकि इतना पैसा हमको नहीं देना पड़ रहा है। ठीक है, क्योंकि हम रिकूप कर ले रहे हैं। तो लिखेंगे यहाँ पर टू short working account कितना? पंद्रह हज़ार का। शेष राशि का हम पेमेंट कर देंगे कितना? तीस हज़ार। टू बैंक अकाउंट तीस हज़ार का पेमेंट कर देंगे और दोनों पक्षों का योग लगा देंगे और योग आ जाता है पैंतालीस हज़ार रुपये। अब आते हैं हम अगले वर्ष में। अगला वर्ष है अंतिम वर्ष है, तो जो रॉयल्टी बनी है वो पैंतालीस हज़ार की बनी है। ठीक है, और इसमें भी सरप्लस हुआ है, इस सरप्लस से रिकूप कर लिया गया है पंद्रह हज़ार का, तो लिख देंगे टू शॉर्ट वर्किंग अकाउंट पंद्रह हज़ार, डेबिट साइड में लिखा है हमने ये। और शेष राशि अर्थात जो तीस हज़ार रुपये का पेमेंट किया गया है उसको पेमेंट कर देंगे टू बैंक अकाउंट तीस हज़ार रुपये और दोनों पक्षों का योग लगा देंगे और योग आ जाता है पैंतालीस हज़ार। इस प्रकार से हमारा लेसर्स अकाउंट बनके तैयार हो जाता है। अब बच्चों हम बनाएंगे short working account. जो short working account होता है बना लेते हैं हम। ठीक है, तो सबसे पहले प्रथम वर्ष में जो छब्बीस हज़ार दो सौ पचास का शॉर्ट वर्किंग हुआ था उसको लिख लेते हैं। तो लिख लेंगे टू लेसर्स अकाउंट छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। ठीक है, और कोई recoupment नहीं हुआ है तो दोनों पक्षों का योग कर देंगे और शेष राशि निकाल देंगे। शेष राशि निकल के आती है छब्बीस हज़ार दो सौ पचास। इस राशि को अगले वर्ष हस्तांतरित कर दिया जाएगा सेकेंड ईयर में, तो टू बैलेंस बीडी छब्बीस हज़ार। दूसरे वर्ष भी देखिएगा बारह हज़ार का शॉर्ट वर्किंग हुआ है तो यहाँ लिख दिया जाएगा टू लेसर अकाउंट बारह हज़ार और दोनों पक्षों का योग लगा दिया जाएगा और शेष निकाल दिया जाएगा। लिख दिया जाएगा बाय बैलेंस सीडी अड़तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये और योग बराबर आ जाता है। इस शेष को अगले वर्ष हस्तांतरित कर दिया जाएगा थर्ड ईयर में, तो लिख देंगे टू बैलेंस बीडी अड़तीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। अब ये तीसरा वर्ष है, तीसरे वर्ष में ना कोई शॉर्ट वर्किंग हुई है ना कोई recoupment हुआ है, तो शेष निकाल देंगे हम, कोई लेखा नहीं होगा short working account में। ठीक है, शेष आ जाता है अड़तीस हज़ार दो सौ पचास। इसे हम ले जाएँगे चौथे वर्ष में, लिख देंगे टू बैलेंस बीडी अड़तीस हज़ार दो सौ पचास। अब आ जाता है चौथे वर्ष। चौथे वर्ष देखिएगा पंद्रह हज़ार का recoupment हुआ है, तो recoupment इस राशि से आ, कम हो जाएगी, ठीक है। जो राशि है शॉर्ट वर्क की राशि कम हो जाएगी क्योंकि इसका recoupment हो गया है, तो लिख देंगे हम इसे क्रेडिट पक्ष में बाय लेसर अकाउंट, क्योंकि लेसर हमको ये सुविधा दे रहा है, तो पंद्रह हजार रुपये लिख दिया हमने। अब अंतर की राशि निकाल लेंगे। अंतर की राशि जो है वो निकल के आ रही है बाय बैलेंस सीडी के नाम से लिख देंगे तेईस हजार दो सौ पचास रुपये और इसे अगले वर्ष हस्तांतरित कर दिया जाएगा। कितना? तेईस हजार दो सौ पचास रुपये। बच्चों अब इस वर्ष भी recoupment हुआ है पंद्रह हजार का, तो लिख देंगे बाय लेसर अकाउंट और पंद्रह हजार रुपये। देखिए ये अंतिम वर्ष है जिस जिस वर्ष अब आप आ, जिस वर्ष आप recoupment कर सकते हैं, तो इस वर्ष क्या करना पड़ेगा आपको, जो अंतर की राशि है, चूंकि अब आने वाले वर्षों में आप उसका recoupment नहीं कर पाओगे, तो अंतर की राशि को हम लाभ हानि खाते में हस्तांतरित कर देंगे by profit and loss account आठ हजार दो सौ और दोनों पक्षों का योग कर देंगे तेईस हजार दो सौ पचास। तो विद्यार्थियों इस प्रकार से हमने देख लिया कि किस प्रकार से recoupment किया जाता है, ठीक है। recoupment की व्यवस्था जो होती है प्रश्न में दी गई शर्तों के अनुसार की जाती है। क्योंकि इसमें कहा गया था कि recoupment प्रथम पांच वर्षों तक करना है, तो हमने प्रथम पांच वर्षों तक recoupment किया और पांचवें वर्ष के बाद जो recoupment की राशि, जो शॉर्ट वर्किंग की राशि है जिसका recoupment नहीं हो पाया है, उसे हमने लाभ हानि खाते में हस्तांतरित कर दिया है, ठीक है। आशा है आपको ये सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद।